भानगढ़ का नाम सुनते ही लोगों के मन में जो पहली चीज आती है वो है भूतिया। दरअसल इस किले को लेकर इतनी सारी कहानियां बन चुकी हैं कि अब ये किला बस भारत ही नहीं, दुनिया की सबसे हॉन्टेड जगहों में से एक है। भानगढ़ राजस्थान के अलवर जिले में स्थित है और इसे आमेर के राजा भगवंत दास ने सन 1573 में बनवाया था। इसके बसने के बाद लगभग 300 वर्षों तक यह राज्य आबाद रहा। एक के बाद एक कई राजा आए, कई गए और राज्य प्रफुल्लित होता रहा। तब तक भानगढ़ में सब कुछ ठीक ठाक था और राज्य हर तरह से तरक्की कर रहा था। भानगढ़ को बसे हुए अब 300 साल से ज्यादा हो चुके थे और अब वो समय आ गया था जिसकी वजह से भानगढ़ आज भी जाना जाता है। यही वो समय था जब भानगढ़ की राजकुमारी रत्नावती का जन्म हुआ। राजकुमारी रत्नावती बचपन से ही इतनी खूबसूरत थी कि पूरे राज्य में उसके रूप और उसके गुणों की चर्चा थी। जैसे जैसे वो बड़ी होती गई उसका रूप और निखरता गया। गोरा रंग, बड़ी बड़ी आंखें, गठीला बदन और चेहरे पर एक खानदानी तेज। देश के कोने कोने से राजकुमार उस पर लट्टू थे और उससे विवाह करना चाहते थे, लेकिन विधि को कुछ और ही मंजूर था। राजकुमारी रत्नावती अब 18 वर्ष की हो गई थी और पहले से भी कहीं अधिक सुंदर दिखने लगी थी। एक दिन यूं ही उसका मन हुआ कि वो किले से बाहर अपनी सखियों के साथ घूमे, सो वो बाजार में निकल पड़ी। राजकुमारी एक इत्र की दुकान पर रुकी और वहां तरह तरह के इत्रों को हाथ में लेकर उनकी खुशबू लेने लगी। लेकिन तभी दूर खड़ा एक अनजान व्यक्ति उसे छिपकर देख रहा था। आखिर कौन था ये अनजान शख्स? दरअसल ये व्यक्ति था सिंधु सेवड़ा, एक पहुंचा हुआ तांत्रिक, और वो काले जादू का हुनर बहुत अच्छे से जानता था। ये तांत्रिक रत्नावती को देखते ही उस पर मोहित हो गया और किसी भी सूरत में राजकुमारी को अपना बना लेना चाहता था। इसके लिए उसने क्या क्या नहीं सोचा और फिर उसने एक चाल चली। तांत्रिक ने अपने काले जादू से रत्नावती के हाथ में पकड़ी हुई इत्र की बोतल पर वशीकरण का जादू कर दिया, ताकि जैसे ही रत्नावती उस इत्र को सूंघे वो खुद ब खुद तांत्रिक पर मोहित हो जाए और उसकी तरफ दौड़ी चली आए और उसका आलिंगन कर ले। तांत्रिक ने जैसा सोचा ठीक वैसा ही किया। उसने रत्नावती के इत्र की बोतल पर जादू कर दिया और उसका जादू चल भी चुका था। वो बस कामयाब होने ही वाला था कि तभी राज्य के एक वफादार शख्स ने राजकुमारी को तांत्रिक की इस चाल के बारे में बता दिया। राजकुमारी रत्नावती गुस्से से लाल पीली हो गई। उसने तांत्रिक को सबक सिखाने की ठान ली। गुस्से गुस्से में राजकुमारी ने उस इत्र की बोतल को बड़े से विशालकाय पत्थर पर दे मारा। बोतल टूट गई और सारा इत्र पत्थर पर फैल गया।
फिर उसके बाद जो हुआ वो तो पहले कभी किसी ने भी नहीं देखा था। तांत्रिक का जादू तो काम कर चुका था, लेकिन रत्नावती पर नहीं बल्कि उस बड़े से पत्थर पर। धीरे धीरे वो पत्थर तांत्रिक की ओर दौड़ने लगा। तांत्रिक खुद को बचाने के लिए खूब भागा, लेकिन तब तक तो बहुत देर हो चुकी थी और देखते ही देखते उस पत्थर ने तांत्रिक को कुचल डाला। तांत्रिक सिंधु सेवड़ा बुरी तरह घायल हो चुका था। उसके प्राण बस निकलने ही वाले थे कि उसने राजकुमारी रत्नावती और भानगढ़ को श्राप दे दिया कि भानगढ़ में मुड़ा ने जो श्राप दिया उसी ने पूरे भानगढ़ को बर्बाद कर दिया। कुछ ही दिनों बाद किले पर हमला हो गया और सभी लोग मारे गए। यहाँ तक कि राजकुमारी रत्नावती भी मारी गई और भानगढ़ हमेशा हमेशा के लिए वीरान हो गया। तब से लेकर अब तक भानगढ़ में ना तो जीवन पनपा और ना ही शायद कभी पनप पाएगा, क्योंकि माना जाता है कि राजकुमारी रत्नावती और बाकी सभी मरे हुए लोगों की आत्माएं आज भी यहीं भटकती हैं।